हेलो दोस्तों and welcome back to another video. And आज की ये वीडियो होने वाली है गैंग्स के ऊपर। सो, आप कैसे गैंग क्रिएट कर सकते हो, उसका Boss Menu कैसे सेटअप कर सकते हो, एज वेल एज उसके लिए डोर लॉक कैसे सेटअप कर सकते हो। तो वो सारा होने वाला है आज की इस वीडियो में। सो, स्टार्ट करते हैं हम आज की ये वीडियो। एंड यहाँ पे हमें कोई भी स्क्रिप्ट नहीं ऐड करनी, जो भी है सब कुछ हमारे क्यूबी कोर में पहले से ही अवेलेबल है, हमें बस उसको यूज़ करना है। तो सबसे पहले मेरे को क्रिएट करनी है एक new gang. And new gang create करने के लिए मेरे को जाना पड़ेगा क्यूबी कोर में। सो क्यूबी कोर में जाने के लिए मैं आ गया हूँ यहाँ पे। एंड यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है शेयर्ड में। एंड शेयर्ड में आपको एक फाइल दिखेगी गैंग्स डॉट लुआ। सो इस फाइल में आने के बाद हम एक न्यू गैंग क्रिएट करेंगे। एंड यहाँ पे जैसे आप इधर आते हो तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे पहले से ही कुछ गैंग्स बनी हुई है, for example lost MC, Bellas and और कुछ। सो आप इनको भी यूज़ कर सकते हो because इनके जो कोऑर्डिनेट्स है वो सेटअप नहीं हो रखे, सो आपको वो सेटअप करने पड़ेंगे। वेयर एज आप एक न्यू गैंग भी क्रिएट कर सकते हो। सो न्यू गैंग क्रिएट करने के लिए सबसे पहले आपको इसका एक टेम्पलेट कॉपी करना है, जो कि होगा ये वाला। यहाँ पे मैं लॉस्ट एमसी का ही कॉपी कर लेता हूँ एंड इसको हमें सबसे एंड में आके पेस्ट करना है कुछ यहाँ पे। सो यहाँ पे वन वन एट पे आपको एक कॉमा लगाना है एंड कॉमा के बाद आपको इसको पेस्ट करना है। सो ये जो लॉस्ट एमसी है इसकी जगह आपको एक अपना गैंग का नेम यूज़ करना है। सो यहाँ पे मैं गैंग का नेम यूज़ कर देता हूँ, for example coconut gang. So एक सैम्पल नेम है, यहाँ पे आप कोई भी नेम यूज़ कर सकते हो, बस ये होगा उसका नेम, ये उसका लेबल नहीं होगा, उसका जो लेबल होगा वो होगा कुछ नीचे। सो यहाँ पे भी मैं लिख देता हूँ द कोकोनट गैंग ऐसे। एंड उसके अंदर आपको कितने ग्रेड्स रखने हैं वो सब भी आप यहाँ से सेटअप कर सकते हो। एंड जहाँ पे आप लिख दोगे is boss equals to true, so उसके पास एक्सेस रहेगा Boss Menu का, तो ये भी आप देख लेना। एंड यहाँ पे आपको जितने भी ऐड करने हैं इसके जो ग्रेड्स है वो आप कर सकते हो कुछ ऐसे। तो यहाँ पे टू की जगह मैं थ्री कर देता हूँ एंड इसका लिख देता हूँ लीडर एंड इसको मैं फोर कर दूंगा। सो यहाँ पे मैंने अब फोर ग्रेड बना दिए एंड ऐसे आप जितने मर्जी ग्रेड यहाँ पे बना सकते हो। सो अब हम चलते हैं आगे जहाँ पे हमें सेटअप करना है इसका मैनेजमेंट मेन्यू या फिर मैं कह सकता हूँ Boss Menu, because हमने यहाँ पे एक गैंग को क्रिएट कर लिया है एंड ये जो गैंग का नेम है आपको ये याद रखना पड़ेगा because हमें इसको आगे जाके यूज़ करना है। सो मैं क्या करता हूँ, इसको कर लेता हूँ यहाँ से कॉपी एंड अब हमें इसको बंद कर देना है एंड अब हमें जाना है क्यूबी मैनेजमेंट स्क्रिप्ट पे एंड वो भी आपको इस क्यूबी में ही दिखेगी। सो उसके लिए हमें नीचे आना होगा एंड ये रही हमारी क्यूबी मैनेजमेंट। सो उसके बाद आपको आना है क्लाइंट पे एंड क्लाइंट में आने के बाद आपको आना है C L config dot Lua में एंड यहीं पे हम अपने जो जॉब्स हैं उसकी Boss Menu सेटअप करते हैं एंड यहीं पे हम गैंग्स की Boss Menu भी सेटअप करेंगे। सो अगर आपको इसके लिए टारगेट इनेबल करना हो तो आप यहीं से इनेबल कर सकते हो, बट अगर आपके पूरे क्यूबी कोर सर्वर में पहले से टारगेट इनेबल्ड है सो आपको इसको भी टच करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सो यहाँ पे सबसे ऊपर तो है ये boss menu of jobs and नीचे आते आते हमें गैंग्स का भी दिख जाएगा जो कि है ये। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसके जो वेक्टर लोकेशन है वो सेटअप नहीं है because यहाँ पे जितनी भी गैंग्स है उनकी अभी तक लोकेशन सेटअप नहीं कर रखी, इसलिए आप उनको यूज़ भी नहीं कर पाते थे। बट अगर आपको उसको यूज़ करना हो तो उसके लिए आपको बस यहाँ पे इसके कोऑर्डिनेट सेटअप करने पड़ेंगे।
एज वेल एज आपको यहाँ पे उसका जो जोन है वो भी देना पड़ेगा। सो वो सब भी मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। एंड सबसे पहले मैं अपना जो गैंग है उसका जो नेम है यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ ताकि हम बाद में भूल ना जाए। एंड इतना करने के बाद मैं इसको सेव कर लेता हूँ। सो अब मेरे को क्या करना है, मेरे को चाहिए यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स जहाँ पे मेरे जो गैंग मेन्यू है वो होगी। सो उसके लिए क्या करना है, मेरे को सर्वर के अंदर जाना है एंड मेरे को किसी भी एक लोकेशन पर जाना है जहाँ से मैं इसको एक्सेस कर पाऊँ एंड उसके वेक्टर थ्री लोकेशंस ले पाऊँ। सो उसके लिए हम चलते हैं अपने सर्वर के अंदर। सो यहाँ पे मैं आ चुका हूँ अपने सर्वर के अंदर एंड मैं यहाँ पे आ चुका हूँ डायरेक्टली ग्रूव स्ट्रीट पे। एंड ग्रूव स्ट्रीट के अगर मैं इस साइड पे देखता हूँ तो यहाँ पे आपको एक बिल्डिंग दिखेगी एंड इस बिल्डिंग के ऊपर आपको मिलेगा बेलास का एमएलओ एंड ये एमएलओ हमें मिला है गैप्स की तरफ से। सो अगर आपको कोई भी एमएलओ यूज़ करना है तो आप गैप्स का ले सकते हो, वरना आप फ्री एमएलओज भी यूज़ कर सकते हो जो आपको फाइव एम फोरम्स में मिल जाएगा। इसके अलावा अगर आपको कोई एमएलओ यूज़ नहीं करना, आपको कहीं ओपन एरिया में रखना है गैंग मेन्यू, तो आप वो भी कर सकते हो, उसके लिए कोई यहाँ पे इशू नहीं है। बट अच्छा रहेगा अगर आप किसी एमएलओ या फिर किसी बिल्डिंग के अंदर ही इसको प्लेस करो। तो सबसे पहले मेरे को एक लोकेशन चाहिए जहाँ पे मैं इस मेन्यू को सेटअप कर पाऊँगा एंड उसको मैं सेटअप करूँगा कुछ यहाँ पे इस टेबल के पास में। तो अब मेरे को क्या करना है, मैं करता हूँ एडमिन एंड मेरे को कोऑर्डिनेट्स चाहिए इस जगह के। अब यहाँ तो मैं यहीं के लोग कोऑर्डिनेट्स कर लूँ स्लैश वेक्टर थ्री से, या फिर मैं उस ऑब्जेक्ट के कोऑर्डिनेट्स कॉपी कर लूँ, जिससे क्या होगा कि अगर हम यहाँ पे टारगेट यूज़ कर रहे हैं, सो मैं अगर उस ऑब्जेक्ट पर टारगेट करता हूँ तो मेरे को डायरेक्टली एक्सेसिबल होगी वो Boss Menu. सो ये वाला बेटर है कि अगर आप किसी ऑब्जेक्ट पर ही रखते हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको आ जाना है डेवलपर ऑप्शन पे एंड यहाँ पे आपको सबसे लास्ट में आ जाना है जो कि है व्यू एंटाइटी मोड एंड यहाँ पे आपको फ्री एम ऑन कर लेना है। एंड जैसे आप करोगे आपको दिखेगा एक ऐसी लाइन है एंड जैसे ये लाइन को आप इस लैपटॉप के पास लेके जाओगे आपको इसकी इन्फॉर्मेशन दिख जाएगी एंड हमें यही इन्फॉर्मेशन चाहिए। एंड इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ कुछ ऐसे एंड अब मेरे को इसको प्लेस करना है अपने फाइल में, तो उसके लिए मेरे को जाना पड़ेगा अपने कोड में एंड इसको मैं एक बार ओपनली यहीं पे पेस्ट कर देता हूँ। एंड इसके बाद क्या करना है, मेरे को सबसे पहले एक न्यू गैंग मेन्यू बनानी है और उसके लिए मेरे को क्या करना है, इतना पार्ट कॉपी करना है एंड इसको मैं नीचे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे आएगा मेरी गैंग का नाम जो कि है ये एंड इसके बाद यहाँ पे मेरे को चाहिए इसके वेक्टर थ्री लोकेशन जो कि मेरे को मिल जाएगा यहाँ पे एंड ये हो गए इसके कोऑर्डिनेट्स एंड इसको मैं कुछ ऐसे इधर प्लेस कर दूंगा। इसके बाद क्या करना है, आपको आ जाना है नीचे जो कि गैंग मेन्यू जोन्स एंड यहाँ पे भी आपको सेम काम करना है। जो ये कमेंटेड वाला पार्ट है इसको आप रिमूव कर दो एंड ऐसे कर करके आपको जितने मर्जी जोन बनाने हैं आप ऐसे बना सकते हो कुछ ऐसे। एंड आपको अगर रेफरेंस लेना हो जोन्स का तो आप यहाँ से ले सकते हो जो कि है Boss Menu जोन्स जो कि होगी हमारी जॉब्स की। सो, अब यहाँ पे भी मैं गैंग का नेम सबसे पहले पेश कर देता हूँ जो कि है कोकोनट गैंग एंड यहाँ पे जो वेक्टर थ्री है वो मेरे को मिल जाएंगे कुछ यहाँ से। इसके बाद हमें एंटर करनी है लेंथ एंड विड्थ एंड ये होगी आपके हिसाब से आपका कितने जोन में रखना है ये। सो यहाँ पे मैं फॉर एग्जांपल 1.5 रख देता हूँ दोनों जगह पे, बट आपको ये चीज़ टेस्ट ज़रूर करनी पड़ेगी। सो यहाँ पे मैं कर देता हूँ 1.5 एंड 1.5। अगर मैं आपको ऊपर का दिखाऊं तो यहाँ पे है 0.35, 1.2 कुछ इस हिसाब से, तो ये आप अपने हिसाब से कर लो। इसके बाद हमें ऐड करनी है हेडिंग एंड आपको हेडिंग भी यहीं से मिल जाएगी जो कि है 270.08।
तो मैं उसको भी ऐड कर देता हूँ। अब इसके बाद आ जाता है min Z and max Z. Min Z मतलब मिनिमम जेड एंड जेड क्या होता है हमारी हाइट। मिनिमम जेड मतलब minimum height and maximum height, जहाँ ये हम इस मेन्यू को ओपन कर सकते हैं। सो हमें हाइट यहीं से मिल जाएगी जो कि है एक्स वाई जेड एंड ये हमारा जेड कोऑर्डिनेट। सो यहाँ से मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ मिन जेड में एंड यहाँ पे मैं पेस्ट कर लेता हूँ कुछ यहाँ पे। अभी 28.95 है तो मैं क्या करता हूँ, एक हमें रेंज देनी है। सो रेंज के लिए मैं इसको दे देता हूँ फॉर एग्जाम्पल 28.85 से लेके 28.99। तो फॉर एग्जांपल मैंने इसको ऐसे कर दिया एंड मैंने इसको सेव कर दिया, जिससे हम इसको टेस्ट कर पाएंगे। एंड यहाँ पे मैंने इतना काम भी कर लिया है एंड बस याद से आप इस पार्ट को वापस रिमूव कर देना, वरना सिंटैक्स एरर आ जाएगा। एंड यहाँ पे हमने ऐसे ही एक न्यू Gang Boss Menu भी क्रिएट कर दी है। एंड अब बची है हमारी सबसे लास्ट चीज़ जो कि है इसके डोर लॉक्स, एंड वो भी बहुत क्रूशियल पार्ट है। सो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको फिर से इसको बंद करना है एंड इसके बाद आपको आ जाना है वापस अपनी फाइल्स में। अब यहाँ पे आप कौन सा एम एल ओ यूज़ कर रहे हो ये आपके ऊपर है। तो यहाँ पे मैं यूज़ कर रहा हूँ गैब्स के एम एल ओ एंड गैब्स के एम एल ओ के साथ मेरे को डोर लॉक की फाइल बाय डिफॉल्ट मिलती है एंड वो अब आपको कहाँ मिलती है आपको दिखा देता हूँ। उसके लिए आपको आना है मैप्स में एंड ये रहा मेरा गैब्स का फोल्डर, यहाँ पे सारे गैब्स के एम एल ओज अवेलेबल हैं। एंड यहाँ पे आपको जाना होगा मैप डेटा पे एंड मैप डेटा पे आने के बाद आपको मिल जाएंगे डोर लॉक्स। एंड यहाँ पे ये सिर्फ गैब्स के हैं, अगर आपको अपने खुद के डोर लॉक्स यूज़ करने हैं तो आपको वो क्रिएट करना होगा एंड क्रिएट करने के लिए आपको एक कमांड यूज़ करना पड़ता है जो कि है स्लैश न्यू डोर। सो उसके बाद आपके लिए एक ऐसी मेन्यू खुल जाएगी जिसमें आपको अपनी डिटेल्स फिल करनी पड़ेंगी। एंड यहाँ पे जो गैंग ऑथराइजेशन है, यहाँ पे उस गैंग का नेम ऐड करना है, लॉक्ड कर देना है एंड सबमिट। इसके बाद आपको वो डोर डिटेक्ट करना है एंड जैसे ही वो डिटेक्ट हो जाए ये अपने आप डोर लॉक कर देगा। सो यहाँ पे हमें ये नहीं करना because हमारे पास एग्जैक्ट लोकेशंस है, हमारे पास एग्जैक्ट कोऑर्डिनेट्स है इस डोर लॉक फाइल में। सो बस मेरे को यही यूज़ करना है। सो ये जो बिल्डिंग थी ये थी बैलास की, तो मैं इस फाइल को कॉपी कर लेता हूँ जो कि है बैलास डॉट लुआ एंड इसको मेरे को पेस्ट करना होगा जाके अपने क्यूबी डोर लॉक पे। तो उसके लिए आपको आना है क्यूबी पे, इसके बाद आपको आना है क्यूबी डोर लॉक पे एंड इसके बाद आपको आना है कन्फिग पे एंड कन्फिग में आके आपको पेस्ट करना है। अगर आप वैसे मैनुअली करते हो तो आप मैनुअली कर सकते हो इसी कन्फिग फाइल में ही, जो कि होगी ये। एंड यहाँ पे आपको नीचे दिख जाएगा सारे डोर लॉक्स जो अभी बाय डिफ़ॉल्ट अवेलेबल है सर्वर के अंदर, बट हम यहाँ नहीं करेंगे, हम सीधा यहीं पे करेंगे। सो आपको आ जाना है बैलास में एंड बैलास में आने के बाद आपको एक चीज़ चेंज करनी होगी जो कि है authorise jobs. So authorise jobs की जगह हमें करना है ऑथराइज्ड गैंग, because ये सब है गैंग का। सो इसके लिए मैं लिख देता हूँ ऑथराइज्ड Gangs कुछ ऐसे। एंड याद रखना स्पेलिंग ठीक हो आपकी, वरना ये वर्क नहीं करेगा। एंड आपको बस इसको रिप्लेस कर देना है इससे एंड ये हो गया अपने आप। सो, अब हमारा सारा काम हो चुका है एंड यहाँ पे जो बैलाज है बस हमें इसको भी चेंज करना होगा, जो कि मैं करना भूल गया था। सो बैलाज की जगह आपको लिख देना है अपनी गैंग का नेम। तो हमारी गैंग का नेम है कोकोनट गैंग।
एंड इसको भी आपको रिप्लेस कर देना है हर जगह से एंड ये हो जाएगा। मैंने ये बटन प्रेस किया जिससे क्या होगा कि जहाँ पे ये वर्ड आएगा वो ऑटोमेटिकली इस वर्ड को इससे रिप्लेस कर देगा, वरना आप मैनुअली भी चेंज कर सकते हो। एंड इसके बाद ये जो ज़ीरो है, ये ज़ीरो है कि मिनिमम रैंक जो इसको ओपन कर सकता है, मतलब यहाँ पे ज़ीरो है मतलब ज़ीरो के ऊपर जितने भी रैंक्स है वो सारे इस डोर को ओपन कर सकते हैं। अगर आपको चाहिए सिर्फ बॉस ही उस डोर को ओपन करे तो यहाँ पे आप बॉस का रैंक सेटअप कर सकते हो, बॉस का रैंक लिख सकते हो। सो यहाँ पे आप ऐसे ये सब भी कर सकते हो। एंड यहाँ पे हमारा काम अभी भी नहीं हुआ because इसके बाद हमें एक सबसे मेन चीज़ करनी है जो कि होगा गैंग का फंड। अब आपके गैंग्स वाले एक जगह पे फंड भी रखेंगे एंड उसके लिए एक अकाउंट भी होना चाहिए एंड उसके लिए हमें जाना पड़ेगा हमारे डेटाबेस पे, जहाँ पे हम एक न्यू गैंग रजिस्टर करवाएंगे अपने डेटाबेस के अंदर भी। सो उसके लिए आपको ओपन करना है हेडी सीक्वल एंड इसको मैं ओपन कर लेता हूँ एंड आपको अपने डेटाबेस पे आ जाना है। यहाँ पे इतने सारे डेटाबेस हैं, आपका जो सर्वर का डेटाबेस है आपको उसको सिलेक्ट कर लेना है एंड उसके बाद आपको आ जाना है टेबल में जो कि है मैनेजमेंट फंड्स। सो इधर आके आपका जो सारे फंड्स हैं वो आपको दिखते हैं एंड यहीं पे हम एक न्यू गैंग क्रिएट करेंगे जो कि होगी यहाँ पे। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ कोकोनट गैंग, बस नेम हर जगह सेम रखना वरना इशू हो जाएगा आपको। उसके बाद अमाउंट ज़ीरो एंड यहाँ पे जो टाइप है वो मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ गैंग एंड इसके बाद आपको एक अमाउंट एंटर करना है जो कि होगा स्टार्टिंग अमाउंट ज़ीरो। एंड आप जैसे ही राइट साइड में कहीं पे भी क्लिक करोगे ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे आईडी ले लेगा, न्यू आईडी जो कि होगी twelve plus one thirteen and ये हो जाएगा आपका काम। एंड यहाँ पे अब मेरा सारा काम हो चुका है एंड यहाँ पे हमने एक न्यू गैंग क्रिएट कर ली है। सो अब हमें क्या करना है, हमें अब ये सब टेस्ट भी करना है। तो उसके लिए क्या करना है, आपको अपने सर्वर को रीस्टार्ट करना है because आपने क्यूबी कोर में एक न्यू गैंग क्रिएट करी है। अगर आप वहीं पर रिप्लेसमेंट करते तो आपको रीस्टार्ट की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती, बट हमें पड़ेगी। सो यहाँ पे मैं रीस्टार्ट कर लेता हूँ एंड मैं आपसे मिलता हूँ अपने सर्वर के अंदर जाके। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले make sure to check out Zap hosting जो है FiveM official hosting partner and इनके हेल्प से आप अपना FiveM server host कर सकते हो सिर्फ पाँच मिनट में। एंड चेकआउट के टाइम यूज़ करना मेरा प्रोमो कोड जिससे आपको मिलेगा एक अच्छा खासा डिस्काउंट एंड ये सारी डिटेल्स आपको मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में। अब बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो में। सो, यहाँ पे मैं आ चुका अपने सर्वर के अंदर एंड एक बारी हम वापस ऊपर जाके चेक करते हैं कि यहाँ पे डोर लॉक हुए कि नहीं। तो उसके लिए मेरे को आना पड़ेगा यहाँ पे कुछ ऊपर। तो इधर आप देख सकते हो कि यहाँ पे लॉक लगा हुआ है। अब मेरे को अपनी गैंग चेक करनी है तो वो मैं कैसे करूँगा, उसके लिए कमांड है स्लैश गैंग। यहाँ पे मेरा नो गैंग एफिलिएशन है। इसके बाद मेरे को अपने आप को एक गैंग असाइन करनी है, तो उसके लिए मेरे को करना होगा slash set gang I D one and हमारा जो गैंग का नेम था जो था कोकोनट गैंग। इसके बाद ग्रेड जो मैं कर दूंगा फोर। तो जैसे ही मेरे पास गैंग आई आप देख सकते हो यहाँ पे ई का ऑप्शन आ गया जिससे मैं इस डोर लॉक को ओपन कर सकता हूँ एंड ये डोर वापस लॉक हो गया कुछ ऐसे। एंड यहाँ पे जहाँ जहाँ डोर्स थे ये अपने आप लॉक हो जाएंगे एंड गैंग वाले ही इनको ओपन कर सकते हैं। एंड सबसे लास्ट में आके आपको दिखेगी आपकी गैंग मेन्यू एंड यहाँ पे इसके लिए मेरे को इसको ओपन करना पड़ेगा एंड मैं अब जा सकता हूँ अंदर कुछ ऐसे। एंड इधर आने के बाद आपको आ जाना है इस लैपटॉप के पास।
एंड यहाँ पे मेरे को ऑप्शन आ गया ओपन गैंग मैनेजमेंट का, तो मैं इसको प्रेस करता हूँ एंड यहाँ पे आप देख सकते हो सारे आपके गैंग मेंबर्स आपको यहीं पे दिख जाएंगे। तो अब मैं आपको समझा देता हूँ कि इस गैंग मेन्यू के अंदर है क्या क्या। सबसे पहले आ जाएगा आपका मैनेज गैंग मेंबर्स, तो इसके अंदर आपके सारे मेंबर्स आ जाएंगे जो अभी आपके गैंग के अंदर अवेलेबल हैं, मतलब आपके गैंग के अंदर जितने भी मेंबर्स हैं। इसके अलावा यहाँ पे है रिक्रूट मेंबर्स, सो आपको किसी और को रिक्रूट करना हो तो आप कर सकते हो, जो अगर आपके आसपास हो, वरना उसकी सर्वर आईडी से ये काम हो सकता है। इसके बाद आ जाता है उसका स्टोरेज एक्सेस, तो यहाँ पे आप उसकी स्टोरेज भी एक्सेस कर सकते हो अपने गैंग की, कुछ यहीं से ही डायरेक्टली। इसके बाद क्या करना है, हमें वापस मैं उसको ओपन कर लेता हूँ। तो स्टोरेज के बाद आ जाते हैं आउटफिट्स, तो आप आउटफिट्स भी यहीं से दे सकते हो। And money management, money manage भी आप यहीं से कर सकते हो। सो मैं अपनी गैंग में अमाउंट डिपॉजिट कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल 500, एंड मैं कंफर्म कर देता हूँ। सो मेरी गैंग में पैसे चले गए। सो मनी मैनेजमेंट में जैसे मैं जाऊँगा तो आपको दिख जाएगा इसका बैलेंस भी यहीं पे आ रहा है। वेयरएज आपको मैं एक बार ये डेटाबेस से भी दिखा देता हूँ, तो उसके लिए आपको वापस आना है हेडी एसक्यूएल में, एंड यहाँ पे अगर मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देख सकते हैं 500 हो गया। एंड ऐसे ही आप एक अपनी गैंग क्रिएट कर सकते हो विद डोर लॉक्स एंड सब कुछ। बट जहाँ तक बात आ जाती है इसके गैराज की, तो आपकी गैराज की स्क्रिप्ट के अंदर ये सब अवेलेबल होना चाहिए कि अगर आपके पास शेयर्ड गैराज है तो वो वर्क करे, वरना ये वर्क नहीं करेगा। तो शेयर्ड गैराज आपके पास स्क्रिप्ट होनी चाहिए, तभी आप गैंग्स के लिए एक गैराज भी सेटअप कर सकते हो। एंड आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, वापस वहीं पर भी सेम चीज़ करनी है, जहाँ पर गैंग का ऑप्शन है वहाँ पर आपको आपकी गैंग का नेम प्लेस करना है एंड ऐसे करके आपकी एक न्यू गैंग क्रिएट हो जाएगी। सो कैसी लगी आपको ये वीडियो मेरे को बताना कमेंट्स में, बहुत सिंपल थी। एंड आपकी कोई और विश हो, कोई ख्वाहिश हो आने वाली किसी वीडियोस की, सो आप वो मेरे को कमेंट्स में ज़रूर बता सकते हो। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। एंड जाने से पहले make sure to check out Zap hosting, जहां आप होस्ट कर सकते हो अपना खुद का FiveM server इनके गेम सर्वर होस्टिंग में, या फिर आप बाय कर सकते हो VPS या फिर रूट सर्वर अगर आपको कोई एक बड़ा FiveM RP server है। एंड यहाँ पे आप मेरा प्रोमो कोड ज़रूर यूज़ करना, because उसमें आपको रिन्यूअल के टाइम एक अच्छा खासा डिस्काउंट मिल जाएगा मेरी तरफ से। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।